हलो हीडेंस, आज की स्यूडियो में, आज मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ, लेखा सास्तर के अध्याय आठ के आठ दसंबल अच्छा है, रोकड बही के सेस तथा पास बुक के सेस में सेस के अंतर, तो चलो देखते हैं, सेस के क्या अंतर हो सकते हैं, देखो, पहला क् जिन्हें पास बुक में लिखा गया हो, किन्तु रोकड बही में नहीं लिखा गया हैं, तो इसके अंदर देखो, कुछ टॉपिक है, जैसे कि यहाँ पर पहला है, निर्गमीत किये गए चेक जो भुकतान हेतु प्रस्तूत नहीं होए हैं, तो ये क्या होता है, जानते हैं, वैपारी जब अपने लेंदारों को भुकतान करने हेतु चेक निर्गमीत, मतलब जारी करता है, तो इसका लेखा वह रोकड बही के क्रेडिट पक्ष में तूरंद कर देता हैं, किन्तु बैंक इस वैखार का लेखा उस समय तक नहीं करेगी, जब तक कि ऐसे जारी किये और पास्बुक दोनों के सेसो में अंतर उपस्थित हो जाता है, समझ में आ गई है टोपिक, बहुत आसान है, जैसे कि मैंने आपको चेक दिया, और चेक देने के बाद अगर आप बेंग में जमा करते हो, तब ही वो पैसा आपको मिलेगा, और जब तक कि आप बेंग में ज देट रहता है, उस देट तक कि आपको जमा करना होता है बेंग में, अगर उस देट के बाद अगर जमा करोगे, तो वो भुकतान नहीं हो पाएगा, ठीक है, आगे देखो, दूसरा टॉपिक है यहाँ पे, संग्रहन करने है तू, भेजे गए चेक का संग्रहन ना होना, व पुरंथ ही इनकी रासी से रोकड वही में बैंक को डेबिट कर देता है, किन्तु बैंक वैपारी के खाते को उस समय तक क्रेडिट नहीं करता है, जब तक कि ऐसे चेक, हुंडी तथा विपत्र की रासी देनदार से वसूल नहीं हो जाती, इस तरह ऐसे वैहार का लेखा रो समझ में आ गया होगा ना, तो एकदम उधारान से बताने की जुरुवत नहीं है, सलसल टॉपिक है, इसके बाद देखो, चेक रोकड में लिखे गए पर बैंक जमा करना भूल गया है, तो देखो, क्या होता है ये, कभी कभी जल्दी में वैपारी प्राप्त चेकों का बही का सेज बढ़ जाता है, और पासबुक का सेज पुर्वत बना रहता है, अब इसके दूसरे टॉपिक देखते हैं, ऐसे वहार जिन्हें पासबुक में लिखा गया है, किन्तु रोकड बही में नहीं लिखा गया है, तो चलो, इसको भी कुछ टॉपिक हैं, इनको भी द बहाते में क्रेडिट कर देती है, किन्तु रहाक उस रासी को अपनी रोकड बही में उस समय तक डेविट नहीं कर पाता है, जब तक कि उसे उसकी सुचना प्राप्त नहीं होती है, अता दोनों बहीयों के सेज में अंतर होना सो भाविक हैं, दुसरा देखो, बैंक द्वार एक मिनट, बैंक द्वारा लगाया गया अधिक वर्स, अधी विकर्स पर बैंक वय तथा कमिशन आदी, बैंक अपने ग्रहकों को उसकी जमारासी से अधिक रकम निकालने की सुच़ करता हैं, अता समय समय पर ग्राहक द्वारा अधिक निकाले गई रकम पर बैंक ब्याज इसी तरह अन्य सेवाओं की सुईधा उपलब्ध कराने के एवाज में बैंक द्वारा ग्राहक से बैंक वै अथ्वा कमिसन आदी के रूप में रकम की वसूल ली जाती है इन सभी रासियों से बैंक रहक का खाता डेबिट करती है किन्तु वैपारी को इनकी सुचना ना होने के कारण वह बैंक में इनकी रासियों से क्रेडिट नहीं कर पाते हैं परणामता रोकड वही और पासबुक की सेस रासी में अंतर आ जाता है आगे जानेंगे कि कैसे अंतर आएगा न एक उधारन के माद हम से अभी इसको पढ़ लेते हैं थियोरिकल है इनसे संबंधित अगर एकजाम में प्रशन आते हैं तो इही टॉपिकों को लिखने इसके अंदर क्या क्या लिखने यही अभी हम लोग देख रहे हैं बैंक द्वारा वसूली गई प्रती भूतियों की ब्याज रासी लाभांस आदी बैंक द्वारा वैपारी के लिए उनके निर्दे सानुसार समय समय पर प्रती भूतियों पर ब्याज कमपनी से लाभांस प्राप्त प्राप्विपत्रों की रासी संग्रहित की जाती है अतब बैंक जैसे ही इनकी रासी वसूल कर लेती है, तूरंथ ही ये रासियां वैपारी के खाते में जमा कर देती है, किन्तु सुचना के अभाव में वैपारी इनका लेखा अपनी बहियों में नहीं कर पाता, परणामता रोकर बहिय वा पासबुक के सेस में अंतर हो जाता है इसके बाद चौथा है, वैपारी के खाते में उनके देनदारों द्वारा सीधी जमा की गई रासी, कभी-कभी वैपारी के देनदार वैपारी के बैंक खाते में सीधी रकम जमा कर देता है, इसकी सुचना वैपारी को कुछ समय बाद मिलती, अता सुचना मिलने तक रोकर बहिवा पास्बुक के सेस में भिंता होगी नेश्ट है पांचवा बैंक द्वारा वैपारी के लिए किये गए सीधे भुकतान बैंक वैपारी के इस्थाई आदेसा नुसार उसकी ओर से अनेक प्रकार के वैव का भुकतान करती है जैसे बीमा किस्त है बिजली के बील आदी अता बैंक जब भी इस प्रकार के भुकतान करती है वैपारी के खाते में भुकतान की गई रकम डेविट कर देती है किन्तु सुचना नहां होने के कारण वैपारी बैंक को क्रेडिट नहीं कर पाता अता दोनों में अंतर की उपस्थिती रहना सोभाविक है इसके बाद वैपारी बैंक के खाते को वैपारी बैंक कर देती है किन्तु सुचना के अभाव में वैपारी बैंक खाता प्रेडिट नहीं कर पाता है पर नामत्तह दोनों बहियों के सेस में अंतर उपस्थित हो जाता है अब यहां पर जो मैं बताने वाला हूँ यह एक प्रकार का कह सकते हो अंतर बताया गया है जो उदाहरान से संबंदीत है कि दोनों के पास्थित और जो आपका रोकड भही है जिसे हम कैस्थित कहते हैं दोनों सेम क्यों नहीं होता है तो इसी के बारे में यहां पर जात रोकड भही और पास्थित के सेस में अंतर का लच्य उदाहरान देखो यहां पर जो दिया हुए डेट है ना दोनों में से दिया हुए डेट है पार्टिकुलर एमाउंट है इसके बाद फिर डेट है पार्टिकुलर एमाउंट दिया हुए ठीक है तो चलो अब इसको जानते हैं और समझते हैं देखो एक जनवरी की घटना है ना रोकर 10,000 रुब्या ठीक है एक जनवरी की घटना है रोकर 10,000 रुब्या तो 10,000 रुपया उन्होंने क्या किया है जमा किया डेविट की पक्षे में मतलब जमा किया है तो देखो 10,000 रुपया एक तारीक के यहां पर लिखेंगे पास्बुक है इसमें है ना पास्बुक में पास्बुक का मतलब जो आपके पास बेंक अकाउंट है ना वही पास्बुक यह है समझो और यह क्या है यह वैपारी वाला है ठीक है यह वैपारी का खाता है और यह पास्बुक है जो इनके अकाउंट में पैसा आ की अब 10,000 रुपय इनके अकाउंट में आ गया ठीक है 10,000 आ गया ठीक है इसके बाद देखो 10 तारीक को 10 तारीक को यहाँ पर विसाल ने 2,000 रुपय दिया हा ना विसाल ने 2,000 रुपय दिया तो इनको भी इन्हों ने बैंक एकाउंट में दिया है ठीक है तो 10 और 2 दोनों को प्लस करके लिखा जाता है बैलेंस ऐसी बनाया जाता है ठीक है तो दोनों को जब प्लस करें कितना होगा 10 और 12 तो 12,000 आ गया अब इसके खाता में यहां पर कितना हो गया 2000 प्लस होने के बाद 12,000 रुपया हो गया इसके बाद देखो फिर कितने मार्च का है 10 मार्च का इंसोरेंस प्रीमियम अब इंसोरेंस प्रीमियम यहां पर बताया नहीं कितना काटा गया है यहां पर बताया नहीं कितना काटा गया है लेकिन नीचे वाले जो पास 1200 रूपय.... 1200 में 500.. ठीक है यहां तक आपको समझ में आगया ठीक है अब यहां पे देखो फंद्रा तारीक को स्याम को 2,000% रूपय दिये ठीक है लेकिन यहां पर इसे धर्ज नहीं किया गया है अब दर्ज नहीं करने का कारण क्या है कि भई स्याम को जो 2000 रुपे दिये न वो जो है चेक के द्वारा दिया होगा और चेक जो है इसके लगाने का डेट रहता है उस डेट तक के इन्होंने चेक को नहीं लगाया समझ में आ रहा है जैसे मैंने आपको चेक दिया और चेक का मैंने लिग दिया कि भई ये लाष्ट महीने तक रहेगा मतलब दो तारीक से लेके आप कह सकते हो इसी तरीके से कोई भी डेट ले लो पात तारीक से लेके इसके महीने तक कि है ना तो महीने तक कि अंतीम डेट दीया, तो उनतीम डेट मैं आपने cheque नहीं लगाया तो क्या होगे cheque expire हो जाता है ठीक है, तो यहां पर जो मैंने दिया है 2000 रुपया, मैंने अपने खाता में add कर दिया है, समझो जो मैं अपने पास जो book रखता हूं उसमें मैंने add कर दिया है ना लेकिन bank में में जमा नहीं किया तो bank में जमा नहीं किया तो इसलिए यहां पे सियाम वाला deposit और withdrawal दोनों क्या हो गया qura हो गया समझ में आ गया इसके बाद यहां पर यह 4,000 रुपिया है चार हजार रूपयों को भी देख लेते हैं देखो चार हजार रूपय का क्या करना है तो चार हजार रूपय बीस तारीकी घटना वे यहां भी वैसी है तो समझ में आ गया कि यह चार हजार रूपया जो है यह जमा क्यों नहीं हो पाया तो यह इसी कार नहीं हो पाया क्योंकि वह चेक मिला होगा और मैं वेंक में नहीं जाके जमनी कर पाया तो इसलिए जो मिला है उसको हमने लिख तो दिया यहाँ पे 4000 रूपय का चेक मिला है ठीक हैut forget लेकिन इसको हम किसी कारणावस नहीं इसलिए यहां पे 20 तारिक में क्या लिख दिया गया है कि जो सेम रासी है 11300 रुपया आगे नहीं बढ़ पाया ठीक है इसलिए देखो दोनों बैलेंस जो है मतलब एक पास बुक है एक रोकड वही दोनों क्या हो गया अनमेच हो रहा है ठीक है अब इंट्रेस्ट भी मिल रहा है तो इंट्रेस्ट कितना मिलेगा यह तो खाते में जो बैनेस होता है उसके इसाप से रहता है हना समय समय पे बदलते रहता है जा कि आप पैसे निकाल देते हो फिर फिर जमा कर देते हो तो हर तीन महिने में एक बार आपको क्या मिलता है इंट्रेस्ट मिलता है कहां पे ब रुपय टोटल बैलेंस है, 16,000 बैलेंस का यहाँ पे 160 रुपय इन्होंने दिया है, तो 160 रुपय को क्या करना है, इसके साथ प्लस कर देना है 11,300 प्लस करोगे 11,400 हो जाएगा ठीक है, अब देखो, यहाँ पे टोटल बैलेंस 16,000 है, है न, दोनों साइड में किसी भी साइड को देख लो, 16,000 है लेकिन यहाँ पे टोटल बैलेंस कितना है, 11,400 रुपय है तो दोनों का साइड बराबर है क्या नहीं न तो पास्बूक बराबर है और नहीं बराबर नहीं हो पाता है तो आज की वीडियो में बस इतना ही बाकी जो टॉपिक बचे उसको मैं आपको नेश्ट वीडियो में बताऊंगा